चलिए क्वेश्चन आपके सामने है और इसके अंदर एक पार्टीशन हम रख लेते हैं सर, ये एब्जॉर्प्शन वाला बना लेते हैं। एब्जॉर्प्शन का जो है, क्योंकि क्वेश्चन में कहता है आपको वेरिएबल कॉस्टिंग, देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान से देखिएगा। कहता है income X Y Z limited supply the following detail दिसंबर 11 का है। कहता है सर ये प्रोडक्शन करता है 1100 यूनिट और सेल्स करता है ये सर 1000 यूनिट। प्रोडक्शन करता है ये 1100 और सेल करता है 1000। There was no opening stock, question ने क्लियरली मेंशन कर दिया इस सवाल में हमारा ओपनिंग स्टॉक नहीं है। वेरिएबल मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट आपको दे रखा है और कुछ अलग से एक्सपेंस दे रखा है। प्रिपेयर क्या कहता है, income statement under variable costing, यानी वेरिएबल और एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग के हिसाब से बनाना है। तो सर मैं इसे बना लेता हूं मार्जिनल कॉस्टिंग कह दूं, वेरिएबल का मतलब मार्जिनल होता है, और ये हो गया हमारा एब्जॉर्प्शन के हिसाब से, एब्जॉर्प्शन के हिसाब से। एक second sir, absorption costing basically ये इनकम स्टेटमेंट है, ठीक है। अब आपके सामने दोनों हैं, बड़े आराम से करेंगे, धीरे धीरे करेंगे, हमें सारा पॉइंट क्लियर हो जाएगा। एक बार क्लियर हो जाएगा, चार पांच सवाल ही है इस चैप्टर के अंदर, आराम से हो जाएगा। सबसे पहले हम इसके अंदर लेंगे सेल्स। याद होगा फॉर्मेट, फॉर्मेट होपफुली आप सभी ने नोट किया है फॉर्मेट। अगर हाँ आपने फॉर्मेट नोट कर लिया है तो आप रजिस्टर सामने रखिएगा, इससे थोड़ा आपको हेल्प मिलेगा जल्दी समझने में। सर कहता है हमारा यूनिट की बात कहता है, कहता है हमने प्रोडक्शन सर हमने प्रोडक्शन जो किए हैं वो करे हैं 1100 यूनिट, यानी हमने 1100 यूनिट बना लिए हैं, लेकिन मैंने सोल्ड किए हैं, सारा नहीं बेचा मैंने, इसमें से हज़ार ही बेचा है। तो मतलब क्या है सर, हमने आपको बताया था कि एक फॉर्मूला, वैसे तो यहाँ अपेरेंटली दिख रहा है कि हमारा क्लोजिंग में बच गया होगा, क्लोजिंग में हमारा कितने बचे होंगे, 1000 यूनिट हमारे, सौ यूनिट, सौ यूनिट हमारे क्लोजिंग में बच गए होंगे। ये यूनिट है सारी बात, ठीक है। कहता है वेरिएबल मटेरियल जो लगेगा और सेलिंग प्राइस पंद्रह रुपए के हिसाब से है, तो सर आप अगर हज़ार यूनिट बेचोगे और पंद्रह रुपए के हिसाब से तो सेल आ जाता है आपका पंद्रह हज़ार। हमने पहले क्या करा था, टोटल सेल्स लिख लिया था, इसके बाद माइनस करना चालू कर दिया था लेस वेरिएबल, ठीक है। और कई बार हम इसको प्रोडक्शन कॉस्ट लेस कह देते हैं, कई बार इसको हम लेस प्रोडक्शन कॉस्ट कह देते हैं, ठीक है ना। तो लेस वेरिएबल, सर क्या क्या वेरिएबल में लेस होगा देखते जाएँगे। सबसे पहला पॉइंट आता है वेरिएबल मैन्युफैक्चरिंग, तो मैन्युफैक्चरिंग सात रुपए के हिसाब से है, तो मैन्युफैक्चरिंग सात रुपए, और इसको मल्टीप्लाई ग्यारह सौ से करेंगे क्योंकि ये टोटल कॉस्ट आएगा। इसको मल्टीप्लाई किससे करने वाले हैं, ग्यारह सौ से, क्योंकि टोटल कॉस्ट आएगा, ध्यान रखिएगा ग्यारह सौ, तो सेवेंटी सेवन हंड्रेड, ठीक है। अभी हम वेरिएबल कॉस्ट निकाल रहे हैं, या इसको प्रोडक्शन कॉस्ट कह लो, वेरिएबल कॉस्ट कह लो, निकाल रहे हैं, फिर हम लास्ट में माइनस कर देंगे, ऑल्दो इसको ये वाला लेस हटा देते हैं, ठीक है सर। इसके बाद और क्या है सर, फिक्स मैन्युफैक्चरिंग, इसमें तो फिक्स वाला पार्ट आएगा नहीं, वेरिएबल सेलिंग एंड एडमिन बाद में आएगा, फिक्स सेलिंग एडमिन बाद में आएगा, सेलिंग प्राइस दे दिया और कुछ इसके अंदर देने लायक था नहीं, तो अगर हमारे पास देखा जाए तो सेलिंग का बाद में लेंगे, एडमिन का बाद में लेंगे, ठीक है सर। तो ये आ जाएगा, यही हमारा प्रोडक्शन कॉस्ट भी है क्योंकि मार्जिनल वाले में तो फिक्स कॉस्ट लेते ही नहीं, तो यही आ जाएगा सर प्रोडक्शन कॉस्ट, यही आ गया सर प्रोडक्शन कॉस्ट, प्रोडक्शन कॉस्ट यही आ गया सर प्रोडक्शन कॉस्ट। कितने आ गए, सेवेंटी सेवन हंड्रेड। सर इसमें से लेस कर दो पहले क्लोजिंग, क्लोजिंग स्टॉक, इसमें से लेस कर दो क्लोजिंग स्टॉक। क्लोजिंग स्टॉक कितने यूनिट है सर, सौ यूनिट है, तो हम लेस कर देंगे सौ।
अब आप ध्यान दीजिएगा कि हमारे सवाल में, हमारे क्वेश्चंस के अंदर कहीं भी क्लोजिंग स्टॉक कितने यूनिट है नहीं बता रखा। तो बहुत सिंपल सी बात है, क्लोजिंग स्टॉक नहीं बता रखा, लेकिन हमने फाइंड कर लिया कि हमारा क्लोजिंग स्टॉक कितने का है, है ना, सीधी सी बात। अब अगर हमें क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू पता लग गई है तो हम बहुत सीधी सी बात है, अगर हमें क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू पता लग गई है तो बहुत सीधी सी बात है कि अब हमें क्या करना होगा, इसको मल्टीप्लाई करना होगा यूनिट से। सर मल्टीप्लाई यूनिट से कैसे करेंगे, आ जाते हैं लास्ट फॉर्मूले पे। फॉर्मूले में क्या बताया था आपको कि आपको क्लोजिंग स्टॉक यानी पर यूनिट रेट निकालना होगा। कैसे निकालेंगे, production cost divided by production unit. और जैसे ही ये निकल जाएगा तो क्लोजिंग स्टॉक का यूनिट जो कि क्वेश्चन में गिवन था उसको हम इस वाले रेट से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक पता है हमें, अब निकालते हैं per unit rate. Sir per unit rate किसमें, सर MARGINAL COSTING में, मार्जिनल के लिए क्या आएगा, प्रोडक्शन कॉस्ट कितना है 7700, इसको हम डिवाइड कर देंगे, कितने यूनिट बनाए हैं 1100 यूनिट, इसको डिवाइड कर देंगे 1100, तो ये सात रुपये आ गया हमारा प्रोडक्शन कॉस्ट। कितने आ गए, सात रुपये। इसको मल्टीप्लाई हम किससे करेंगे, सात से, that is a 700, जो कि क्लोजिंग स्टॉक क्या हो जाता है, माइनस ओपनिंग ऐड होता है, ओपनिंग था नहीं, हालाँकि मैं यहाँ पे आपके फॉर्मेट समझाने के लिए ऐड कर देता हूँ ओपनिंग स्टॉक, जो कि है नहीं, ओपनिंग स्टॉक है नहीं तो इसको छोड़ देते हैं, ये माइनस हो जाएगा। अब हमारे पास आ जाता है cost of goods sold. Sir cost of goods sold आ जाता है 7000। इसके बाद हम क्या माइनस कर देंगे इसमें से, बाकी के खर्चे। कौन से खर्चे सर, वेरिएबल वाले लेने हैं पहले, तो वेरिएबल वाला सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड, तो less variable selling and distribution overhead खर्चे, ठीक है, variable selling and distribution overhead खर्चे, करेक्ट। सर कितने रुपए हैं, क्वेश्चन में कहता है sir variable selling overhead, selling का मतलब जितने यूनिट बेचोगे उस पे, सेलिंग का मतलब जितने यूनिट बेचोगे सरकार, जितने यूनिट बेचोगे सर उस पे। तो सर यहाँ पे पर यूनिट रेट दे दिया 50 पैसे का, तो आप मुझे जवाब दीजिएगा 50 पैसे, तो 0.5 मल्टीप्लाई बाय, मुझे जवाब दीजिए, मैंने कहा जितने यूनिट बेचेंगे उसके ऊपर लगेगा, तो मल्टीप्लाई 1000 से करें या 1100 से, कमेंट में जवाब दीजिए, मल्टीप्लाई 1000 से करें या 1100 से, फटाफट जवाब दीजिए कमेंट में, 1000 से या 1100 से, जवाब दीजिए।
हजार या ग्यारह सौ? साक्षी का जवाब आ गया हजार, बिल्कुल सही जवाब सर, हजार, जितने यूनिट बेचे उससे, तो ये आ गया सर पाँच सौ रुपये। सर ये भी क्या होगा, लेस मैंने गलती लिख दिया, यहाँ पे ऐड होना चाहिए, तभी तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट आएगा, ये लेस सिंबल नहीं आएगा। अब हमारा आ गया टोटल वेरिएबल, टोटल वेरिएबल तो सेवेंटी फाइव हंड्रेड। अब हमारा कंट्रीब्यूशन निकलेगा, कैसे कंट्रीब्यूशन निकलेगा, टोटल वेरिएबल सेल्स में से माइनस कर देंगे। Contribution is equal to sales minus VC. तो सर सेल्स हमारा है पंद्रह पंद्रह पिछहत्तर सौ रुपये। अब कहीं जाके इसमें से माइनस कर देंगे सर फिक्स कॉस्ट को। अब इसमें से फिक्स कॉस्ट माइनस करेंगे प्रॉफिट आ जाएगा। सर फिक्स कॉस्ट माइनस कर देते हैं, चलिए less fix cost. Sir fix cost क्या है, कितनी जगह फिक्स कॉस्ट है, एक ये फिक्स कॉस्ट है हमारा, ये भी, और एक ये फिक्स कॉस्ट है, ये भी, ये भी फिक्स कॉस्ट बाईस सौ है, ये फिक्स कॉस्ट चार सौ है, तो बाईस सौ चार सौ। यहाँ पे हालांकि अलग अलग लिखना है आपने कौन सा कौन सा फिक्स कॉस्ट है। यहाँ पे एक फिक्स कॉस्ट है हमारा मैन्युफैक्चरिंग वाला, तो मैन्युफैक्चरिंग वाला मैं शॉर्ट ले रहा हूँ थोड़ा सा, और मैन्युफैक्चरिंग वाला कितना बाईस सौ, और दूसरा हमारा है एक कौन से वाला सर, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन का, ध्यान दीजिए फिक्स सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन का, तो सेलिंग वाला कितने रुपए, चार सौ, तो that is छब्बीस सौ रुपये और माइनस कर देंगे, ये आ गया हमारा, ये छब्बीस सौ रुपये और माइनस करेंगे, देन वी गॉट क्या हम मिलेगा हमें सर, हमें मिल जाएगा प्रॉफिट। प्रॉफिट कितने का, शायद नीचे विजुअल नहीं हो रहा है, थोड़ा और साइज को रिड्यूस करना पड़ेगा सर, कोई बात नहीं। प्रॉफिट क्या आएगा, पिछहत्तर सौ में से छब्बीस सौ माइनस कर देते हैं, तो सेवेंटी फाइव हंड्रेड माइनस में छब्बीस सौ, दैट इज छब्बीस सौ, that is forty nine hundred. Sir forty nine hundred का प्रॉफिट आ गया as per the marginal costing. तो हमने वेरिएबल कॉस्टिंग का बना दिया। पहले आप ये बात देख लीजिए, किसी को कोई दिक्कत कोई परेशानी हो तो मुझसे पूछ सकते हैं। बिल्कुल दीपक ने जवाब भी दे दिया था, ठीक है सर। अब हम कर लेते हैं एब्जॉर्प्शन वाला सेकंड पार्ट, ठीक है ना। सेकंड पार्ट में फिर से हम अगेन लेंगे सेल्स, तो सेल्स में सर कोई बदलाव नहीं, एक हज़ार इंटू में पंद्रह यानी सर पंद्रह हज़ार, और इसको बंद कर देते हैं यहाँ पे, ये आ गया सर पंद्रह हज़ार। लेस करेंगे प्रोडक्शन कॉस्ट, लेस कर देते हैं या पहले निकाल लेते हैं प्रोडक्शन प्रोडक्शन कॉस्ट या टोटल कॉस्ट कह लो निकाल लेते हैं, तभी माइनस करके निकालेंगे। तो प्रोडक्शन कॉस्ट में देखा जाए तो क्या आएगा सर, वेरिएबल प्रोडक्शन कॉस्ट में क्या आएगा, variable manufacturing, variable manufacturing sir कितने रुपए यूनिट है, सात रुपए, तो यहाँ पे किससे मल्टीप्लाई होगा, ग्यारह इंटू सात, सेवेंटी सेवन हंड्रेड रुपीज। और सर फिक्स कॉस्ट भी यहीं पे लिया जाएगा, फिक्स कॉस्ट मैन्युफैक्चरिंग वाला, यही तो फर्क था यहाँ पे सर। यहाँ कितना आएगा फिक्स कॉस्ट मैन्युफैक्चरिंग वाला सर, बाईस सौ। अब यहाँ पे आ जाएगा, हम इसको टोटल करेंगे तो आ जाएगा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन सर क्या आ जाएगा, सेवन तो नाइन नाइन डबल नाइन आ गया हमारा सर। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के बाद आगे चले हम तो हमें क्या ऐड कर देना चाहिए, क्या ऐड कर देना चाहिए सर, सर ऐड कर देना चाहिए हमें, ऐड कर देना चाहिए हमें ओपनिंग स्टॉक जो कि है नहीं, और सर लेस कर देना चाहिए क्लोजिंग स्टॉक। अब सर इसका क्लोजिंग स्टॉक अलग निकलेगा, ध्यान रखिएगा, ये था हमारा एब्जॉर्प्शन वाले का, इसका क्लोजिंग स्टॉक। तो सबसे पहले रेट निकालेंगे, क्लोजिंग स्टॉक में रहेगा हालाँकि वही, क्या सर यहाँ पे रहने वाला क्लोजिंग स्टॉक सौ यूनिट ही होगा, और सौ को मल्टीप्लाई करेंगे रेट अलग आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे क्या फॉर्मूला बनता है हमारा रेट निकालने का, rate in production divided by production unit, unit sir production unit बनता है। सर प्रोडक्शन कितने का यहाँ पे ninety nine hundred divided by production unit कितने हैं सर, यूनिट तो वही रहेगा ग्यारह सौ, तो सर यहाँ पे नौ रुपये का रेट आया, दैट इज यहाँ पे नाइन से मल्टीप्लाई होके नाइन हंड्रेड आ जाएगा। जैसे ही हम इसको इससे माइनस करेंगे हमारे पास एक रिजल्ट न्यू क्रिएट हो जाएगा, that is cost of goods sold, minus करेंगे ये नाइन थाउजेंड आ गया, ठीक है, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड हमारा आ गया नाइन थाउजेंड। अब इसके अंदर हम क्या कर देंगे सर, फिर से ऐड कर देंगे हम क्या, एडमिन या सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन। तो सर सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन वेरिएबल वाला भी ले लेंगे और फिक्स वाला भी ले लेंगे। सर वेरिएबल वाले के बारे में क्या कहता है सर, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन जो हमारा है वो कहता है सर पचास पैसे के हिसाब से होगा, तो सर कोई फर्क नहीं पड़ना, पचास पैसे के हिसाब से हज़ार यूनिट यानी पाँच सौ रुपये, और ये एफ सी चार सौ रुपये दे रखे हैं। अब हम यहाँ पे टोटल कॉस्ट निकाल लेंगे क्योंकि और कोई खर्चा तो है नहीं ना, तो सर टोटल कॉस्ट क्या आ जाएगा, सर टोटल कॉस्ट आ जाएगा हमारा नाइन्टी नाइन हंड्रेड, टोटल कॉस्ट आ जाएगा ninety nine hundred, ninety nine hundred. Total cost अगर नाइन्टी नाइन हंड्रेड आ जाता है तो हम माइनस करेंगे तो प्रॉफिट निकाल सकते हैं सर। प्रॉफिट क्या होगा, sales minus TC, total cost, total cost minus कर दीजिए सर, पंद्रह हजार माइनस में ninety nine hundred, that is fifty one hundred. पहले आप देख लीजिए दोनों स्टेटमेंट में कहाँ कहाँ चेंजेस आए, यही चेंजेस है तो मेजरली देखेंगे आप, पहले एक बार देखिए फिर मैं आगे चलता हूँ। कोई डाउट है तो बताइए, फिर मैं आगे समझाता हूँ आपको इसमें। एनी डाउट बताइए, फिर हम आगे चलते हैं। क्लियर है? चलिए मैं अब इसके अंदर देखा जाए, एग्जामिनर ने पूछा third, explain difference profit variable. भैया एक्सप्लेन कर दीजिए क्यों डिफरेंस आया है दोनों में। तो अब आप देखेंगे, ऑब्जर्व करेंगे सर, क्या ऑब्जर्व कर पाओगे आप कि जो डिफरेंस आया ना उसके मैं रीजंस बता देता हूँ सर। सर डिफरेंस आने का रीज़न क्या है, सबसे पहले तो यहाँ पे जो क्लोजिंग स्टॉक है ना, ये क्लोजिंग स्टॉक आप देखिए सात सौ है और यहाँ वाले में जो क्लोजिंग स्टॉक है नौ सौ है, तो इसलिए हमारा यहाँ पे सात सौ माइनस हुआ और यहाँ माइनस हुआ नौ सौ रुपये, तो जिसकी वजह से यहाँ का प्रॉफिट उनचास सौ हो गया, क्योंकि यहाँ हमारा कम माइनस हुआ, यहाँ हमारा ज़्यादा माइनस होके, यानी हमारा जो कॉस्ट निकला होगा वो ज़्यादा, तो यहाँ का प्रॉफिट हमारा इक्यावन सौ आ गया उनचास सौ। लेकिन बच्चों का क्वेरी आता है सर ऐसा कैसे हो गया, यहाँ पे नौ सौ माइनस करने के बाद भी हमारा प्रॉफिट जा रहा, आ, मतलब कि यहाँ पे माइनस का मतलब किसमें माइनस हुआ, कॉस्ट के अंदर माइनस हुआ, ना कि पूरे सेल में से माइनस हुआ। तो यहाँ पे सर जितना ज्यादा आप कॉस्ट को कम दिखाओगे तो प्रॉफिट बढ़ के ही आएगा, नहीं इसका मतलब कॉस्ट आपने कम दिखाया जिससे प्रॉफिट बढ़ गया। यहाँ पे कॉस्ट में से कम माइनस किया तो जिसकी वजह से प्रॉफिट आपका क्या हो गया, यानी कॉस्ट में जितना, सिंपल सी बात है सर, मैं समझाता हूं आपको। अगर मैं खर्चा निकाल रहा हूं, अगर मैं एक्सपेंस निकाल रहा हूं, तो पाँच सौ में अगर मैं सौ माइनस करूं खर्चे में और एक जगह एक्सपेंस निकाल रहा हूं और पाँच सौ में मैं दो सौ माइनस करूं तो कहां का खर्चा ज्यादा आएगा, तो सर बोलोगे यहां का खर्चा चार सौ रुपये, यहां का खर्चा तीन सौ। तो जितना ज्यादा माइनस करेंगे खर्चे में तो उतना कम खर्चा बनेगा और कम खर्चा मतलब प्रॉफिट को बढ़ा देगा। तो सेम वही कहानी है, यहाँ पे प्रॉफिट को बढ़ा देता है। क्या डिफरेंस है सर, एक्सप्लेन द डिफरेंस. तो हम बोलेंगे सर डिफरेंस आ रहा है हमारा स्टेटमेंट में और ऑब्जॉर्प्शन में। डिफरेंस इसलिए आ रहा है क्योंकि यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक पर यूनिट ये लिया गया है और दूसरी जगह पे क्लोजिंग स्टॉक पर यूनिट दूसरा लिया गया है। इसका एक्सप्लेनेशन आपको किताब में भी मिल जाएगा और मैं किताब में एक बार आ, आप देख भी लोगे कमेंट अंडर ऑब्जर्वेशन के इक्यावन सौ और उनचास सौ दो सौ रुपये का क्लोजिंग स्टॉक की वजह से डिफरेंस आ रहा है, ये सिर्फ आपको एक्सप्लेन करना होगा। सर क्लोजिंग स्टॉक का एक बार फॉर्मूला शो कर दो, क्लोजिंग स्टॉक का फॉर्मूला शो कर देते हैं सर।
क्लोजिंग स्टॉक का फॉर्मूला नहीं था, बेसिकली आपको पता है। सबसे पहले मैं क्या कहा, कहा था मैंने, आप पर यूनिट कॉस्ट निकालो, पर यूनिट कॉस्ट, इसके लिए आपको ये मिलेगा। पर यूनिट कॉस्ट निकालने के बाद सर, पर यूनिट कॉस्ट निकालने के बाद आपको क्लोजिंग स्टॉक का यूनिट पता होना चाहिए। क्लोजिंग स्टॉक का यूनिट इस फॉर्मूले के अंदर रख के आप बड़े आसानी से निकाल सकते हो। सर किस फॉर्मूले में? इस फॉर्मूले में रख के आप क्लोजिंग स्टॉक का यूनिट का रेट निकाल, यूनिट निकाल सकते हो। मैं निकाल के दिखा देता हूँ पिछले क्वेश्चन के हिसाब से। कहता है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, क्या आपको पता था कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कितना है? तो क्वेश्चन में नहीं दे रखा था, लेकिन पता है आपने हजार यूनिट बेचे हैं। अब इसके बाद कहता है ओपनिंग स्टॉक जीरो है सर, प्रोडक्शन कितने की है? ग्यारह सौ की है। क्लोजिंग स्टॉक सर नहीं पता, क्वेश्चन मार्क। तो जब आप इसको माइनस करोगे तो माइनस माइनस करके आपका वही आ जाएगा हजार यूनिट। तो सर यहाँ पे बनता है हमारा स्टेटमेंट आपका 4.1 खत्म हो गया दोनों के अंदर। और फॉर्मूला कह रहे हो शो करने के लिए दीपक, एक बार आपका फिर भी डाउट है तो हैंड रेज करके आप पूछ सकते हो, मैं भी आपका जवाब दे दूंगा।